यूपी के लखीमपुर खीरी में किसानों की हत्या के विरोध में महाविकास आघाड़ी ने महाराष्ट्र बंद, एक तरह से कहें तो भारत बंद के तहत नवी मुंबई को बंद करने का ऐलान किया है। अपील की जा रही है कि 11 अक्टूबर को नवी मुंबई पूरी तरह से बंद हो और इसको सफल बनाने के लिए महाविकास आघाड़ी दलों के जो नेता हैं वो लगातार अपील कर रहे हैं। बीजेपी के महाराष्ट्र आईटी सेल के हेड सतीश निकम साहब हमारे साथ हैं। सर, जिस तरह से महाविकास आघाड़ी ने भारत बंद का ऐलान किया है और व्यापारियों और दुकानदारों को रिक्वेस्ट कर रही है, आप इसे कितना सही मान रहे हैं? क्या वाकई ये आंदोलन का सही समय है?
एक बात है कि ये आंदोलन अन्नदाता के नाम पर किया जा रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि भारत का कोई वासी ऐसा होगा कि जो अन्नदाता के साथ नहीं होगा। जो अन्न आज हम खा रहे हैं तो 100% हम उसके कृतज्ञ हैं और कृतज्ञ रहेंगे। लेकिन जिस माहौल में जिस तरीके का ये बंद कल पुकारा जा रहा है, मुझे हंसी आ रही है। पहली बात तो महाराष्ट्र के इतिहास में ये पहली ऐसी आघाड़ी होगी कि जो सत्ता में है, जिनको एक प्रकार से छल से जिन्होंने सत्ता प्राप्त की है, लेकिन एक प्रकार से महाराष्ट्र चलाने की जिम्मेदारी उनको, उनके ऊपर है, लेकिन इस चलाने की जिम्मेदारी को निभाने के बजाय वो बंद करते जा रहे हैं, तो ये तो हास्यास्पद है। आपको जनता से आप, आपकी अपेक्षा क्या है कि आपने सरकार चलाना चाहिए, महाराष्ट्र को चलाना चाहिए, और आप बंद करते हुए घूम रहे हो, ये कौन सा न्याय बता रहा है? दूसरी बात, आज दो साल के बाद कहीं ना कहीं हमारे राज्य का छोटा सा आदमी, एक छोटा व्यापारी, एक छोटा कामगार, एक छोटा कारागिर, ये कहीं ना कहीं अपनी उपजीविका ढूंढ रहा है, कहीं ना कहीं देख रहा है कि मुझे दो पैसे मिले और मैं अपने, अपने घर को, अपने बच्चों को पा, का पालन पोषण कर पाऊं। और उसमें ये बंद अगर आएगा तो सामान्य व्यक्ति आपके बारे में क्या सोचेगा? कोरोना में तो, में तो आपने एक पैसे की मदद नहीं की, सामान्य व्यक्ति को लॉकडाउन, लॉकडाउन, लॉकडाउन के नाम पे उनका छल कपट किया, उनके साथ इतनी बेहुदा इस सरकार ने बर्ताव किया है कि उसका तो कोई न्याय नहीं है। लेकिन उसके ऊपर सत्ता में रहते हुए आप कल बंद का पुकार कर रहे हो, वो भी आ, मैं उस घटना के साथ पूरी संवेदना व्यक्त करता हूं, लेकिन एक ऐसी घटना की जो यूपी में घटी हुई है, हमसे कोसों दूर घटी हुई है, उसका महाराष्ट्र के सामान्य नागरिक को क्यों आप उसका दबाव ला रहे हो उस बात का? दूसरा ऐसे कि ये बंद का पुकार आप कहाँ कर रहे हो? एपीएमसी मार्केट में। अरे एपीएमसी मार्केट ऐसी जगह है जहां का थेट सीधा जुड़ाव ये किसानों के साथ है। अगर आप सोमवार को बंद रखोगे तो वो और दिन की 50 गाड़ी बढ़ के 300 350 गाड़ियां मंगलवार को हो जाएगी। माल ज्यादा आ गया, आवक बढ़ गई, तो उसका प्रेशर किसके ऊपर आने वाला है? ना व्यापारी के ऊपर आने वाला है, ना दलाल के ऊपर आने वाला है, वो सीधा प्रेशर आने वाला है किसान के ऊपर। आवक ज्यादा आएगी तो दाम किसके घटेंगे? किसान के घटेंगे। नुकसान किसका हो रहा है?
नेताओं का हो रहा है, व्यापारियों का हो रहा है कि दलालों का हो रहा है? नुकसान किसानों का हो रहा है। तो ये बंद जो है वो किसानों के हित में है कि विरोध में है, ये प्रश्न मेरे सामने आज खड़ा है।
लेकिन महाविकास आघाड़ी के नेता कहते हैं कि बीजेपी और खासकर मोदी और योगी सरकार ने अन्याय किया है किसानों के साथ, उनकी हत्याएं हुई हैं और उस पर कार्रवाई में देरी हो रही है, इसलिए किसानों को जगाने के लिए, व्यापारियों को जगाने के लिए आंदोलन किया जा रहा है।
भाई ऐसा है कि घटना घटी है, आरोपी को पकड़ा गया है, आशीष मिश्रा को कल अटक हुई है, तो ये तो न्याय की प्रक्रिया है। सरकार तो चुप नहीं बैठी है, उसकी जांच चल रही है और जांच में कुछ अगर आपको लगता है कि कम ज्यादा हो रहा है तो उसका एक लोकशाही में एक तरीका है, उस तरीके से आप कीजिए। मेरा इतना ही कहना है कि ये जो महाराष्ट्र का बंद है ये पूर्णतः किसानों का और सामान्य व्यक्तियों के ऊपर अन्याय करने वाला बंद है, क्योंकि इसका दूरगामी परिणाम ये, ये किसानों पर होने वाला है। क्योंकि क्या है कि देखिए कि ये मार्केट जो है ना वो इस तरीके से चलता है। मुझे लगता है कि महाविकास आघाड़ी के नेताओं को थोड़ी भी कुछ संवेदना बची है तो उन्होंने एपीएमसी मार्केट को इस पूरे विषय में से बाहर रखना चाहिए।
आपको लगता है कि ये सिर्फ किसानों के नाम पर या लखीमपुर खीरी हिंसा के नाम पर एक तरह की राजनीति महाविकास आघाड़ी के दल कर रहे हैं?
अभी आप ये भी देखिए कि अगर 2-3 दिन तक मार्केट बंद रहा है, यानी रविवार को आज बंद रहेगा, सोमवार को कल बंद रहेगा, परसों भी ज़्यादा आवक आने की वजह से किसानों को दाम कम मिलेंगे और जो सामान्य नागरिक है जो आज मार्केट में जाके सब्जी या फल खरीदना चाहेगा उसको माल प्रॉपर मिलेगा नहीं, यानी नुकसान वापस सामान्य नागरिक का। ये एक बात रही। दूसरी बात ऐसी है कि 2-3 दिन तक गाड़ियों में माल पड़ा रहा तो उसमें से 20-25% माल ये खराब होने की आशंका है, यानी वो नुकसान वापस किसानों का ही होने वाला है। तो ये सारी जो प्रक्रिया मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये महाविकास आघाड़ी के जो कुछ नेता कल प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रभात फेरी कर रहे थे उनका दिमाग ठिकाने पर है कि नहीं। यानी इन, ये अगर बता रहे हैं कि ये बंद हम किसानों के और सामान्य नागरिकों के हित में कर रहे हैं तो ये सरासर झूठ है, क्योंकि इस बंद से नुकसान ही ज्यादा होने वाला है, ये मुझे दिख रहा है।
अगर नुकसान आम लोगों का और किसानों का होने वाला है, व्यापारियों का होने वाला है, तो क्या इस महाविकास आघाड़ी के बंद में इन लोगों का समर्थन मिलेगा? आपको उम्मीद लग रही है?
अभी क्या है देखिए, अभी लोग क्या कर रहे हैं कि सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। सत्ता पक्ष के कार्यकर्ता, सत्ता पक्ष के नेतागण खुद मार्केट में घूम घूम कर लोगों को धमका रहे हैं कि आप बंद करो, बंद नहीं करोगे तो ये होगा, वो होगा, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे। तो ये सारी चीजें तो सत्ता पक्ष में होने की वजह से करेंगे ही वो, लेकिन व्यापारी, किसान, सामान्य नागरिक दिल से इस बंद में जुड़े हैं क्या? तो नहीं जुड़े हैं, ये मेरा सीधा साधा अनुमान है। क्योंकि सामान्य नागरिक आज कोरोना से उभर रहा है, उसकी ऑफिस, उसकी दुकान, उसकी छोटी-छोटी उपजीविका का साधन, ये अभी कहाँ थोड़े-थोड़े लाइन पर आ रहे, खड़े हो रहे लोग, और ऐसी स्थिति में ये बंद, ये कंप्लीटली टोटली अनटाइमली मैं बोलूंगा, इस प्रकार का ये बंद है।
इस तरह से नामदेव भगत का बयान आया है कि सरकार के इशारे पर बंद हो रहा है, इसके ऊपर क्या प्रतिक्रिया है?
अभी नामदेव भगत जी बहुत बड़े नेता है, मेरे से बहुत बड़ा अनुभव उनका है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि थोड़ी सी नासमझी वाला ये बयान है, क्योंकि अरे भाई आपके नेता लोग अगर उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री, महसूल मंत्री ये सब बैठे हुए हैं तो उनके माध्यम से लोकशाही का उपयोग करके आप अपना विरोध जताइए ना। सामान्य लोगों को इसमें क्यों घसीट रहे हो? सामान्य व्यक्ति जो आज पूरी स्थिति से उभर रहा है उसको क्यों इसमें लपेटा जा रहा है? इस, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सब जगह सजग है और लोगों का नुकसान न हो इस प्रति तो जागरूक रहेंगे।
बहुत बहुत थैंक यू. जैसा कि आपने सुना कि महाविकास आघाड़ी ने भले ही 11 अक्टूबर को बंद का ऐलान किया है, लेकिन जिस तरह की परिस्थितियां हैं उम्मीद कम लग रही है कि चाहे वो व्यापारी हो, नागरिक हो या किसान हो, इस आंदोलन को पूरा समर्थन दे पाएंगे। फिलहाल देखना होगा कि महाविकास आघाड़ी के इस भारत बंद में व्यापारियों, नागरिक और किसानों का कितना समर्थन मिलता है। कैमरामैन रविचंद के साथ मैं Sudhir Sharma, TV1 India, Navi Mumbai.
Latest updates और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।